Hello friends, welcome to Achieve JRF by Jyoti Garg. आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम पढ़ने वाले हैं Mcqs जो कि बेस होंगे हमारे management by objective के ऊपर। ठीक है, तो उससे पहले मैं आपको एक छोटी सी बात बताना चाहती हूँ कि ये मेरा एक टेलीग्राम चैनल है जिसको आप क्या है ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो कि एक QR code दिया हुआ है, या तो आप इसको स्कैन करके ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पे मैंने आपको लिंक भी दिया हुआ है जिसके थ्रू आप ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, और यहाँ पे आपको फ्री PDFs मिल जाएंगी। जो भी लेसन मैं यहाँ पे आपको करवाऊंगी उसकी PDF मैं वहाँ पे टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगी। तो आप अगर ज्वाइन करना चाहें तो QR code से स्कैन करके ज्वाइन कर सकते हैं या फिर इस लिंक से ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं हमारा आज का पहला क्वेश्चन। सबसे पहले हमारा क्वेश्चन है कि who is known as father of MBO, यानी कि MBO के फादर किसे बोला जाता है। हमारे ऑप्शंस हैं PF Drucker, Keith Davis, GS Odeon या फिर GR टेरी। तो फटाफट से इसका आंसर जो है मुझे कमेंट सेक्शन में दे दीजिए। मैं आपको थोड़ा सा टाइम दे देती हूँ ताकि आप मुझे फटाफट आंसर कर सकें। और फ्रेंड्स, आंसर नहीं भी आता तो बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे हम सिर्फ प्रैक्टिस करने के लिए हैं। जितने ज़्यादा क्वेश्चंस आप सॉल्व करेंगे, जितनी अच्छे से आप प्रिपेयर करेंगे, उतने ज़्यादा आपके चांसेस बढ़ेंगे नेट क्लियर के। ठीक है, चलिए अब फटाफट से आंसर देख लेते हैं हम लोग। आंसर है पीटर एफ डकर। ठीक है, एफ क्या है उनका, एफ का मतलब है फर्डिनेंड। ठीक है, फर्डिनेंड। तो ये कौन है, ये हमारे जो MBO के इन्वेंटर हैं पीटर एफ डकर। ठीक है, और ये एक management कंसल्टेंट हैं, एजुकेटर हैं, ऑथर हैं। और ये जो डकर हैं उनकी जो 39 बुक्स थी, ठीक है, उन्हें ऑलरेडी ट्रांसलेट किया जा चुका है 36 लैंग्वेजेस में। ओके, और भी इनके बारे में हम जानेंगे, पहले आप इतना कुछ जान लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the management principle which holds that only significant deviation from standard of performance should be brought to management attention is known as। तो फटाफट से अपने आंसर्स जो है कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, मैं आपके आंसर्स का वेट कर रही हूँ। ठीक है, हमारे ऑप्शंस हैं management by objectives, management by exceptions, management by motivation, management by behaviour. तो जल्दी से अपने आंसर्स लिख दीजिए और आपको यहाँ पे सभी क्वेश्चंस की Explanation मिलेगी। ठीक है, तो आप फटाफट से आंसर बताइए मुझे ताकि मैं भी आप लोगों के साथ आंसर शेयर कर सकूं। चलिए हम आंसर देख लेते हैं। Answer is management by exception. ये क्या है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है हमारा। ठीक है, प्रिंसिपल ऑफ कंट्रोल है, जिसके अंदर क्या बोला गया है कि मेन जो सिग्निफिकेंट डिविएशन दिया गया है वो किस पे दिया गया है, कंट्रोल पे दिया गया है, ठीक है। उन्होंने कहा है कि हम अगर कोई भी डेविएशन होता है, यानी कि जो भी हमारे गोल्स हैं, जो टारगेट्स हैं, अगर उसके अंदर कोई भी हमारे चेंजेस आते हैं, मतलब हमने डिसाइड किया था कि मेरे यार 90% मार्क्स आने चाहिए 12th में, लेकिन मेरे मार्क्स कितने आए, मेरे मार्क्स आ गए 88, ठीक है। तो वो क्या है, वो जो हमारा 2% का डिविएशन हुआ है वो क्यों हुआ है, उसको कंट्रोल करने के लिए, ठीक है। और जब हम किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा कंट्रोल करते हैं तो क्या होता है, उसका रिजल्ट कुछ भी नहीं निकलता है, ठीक है। तो ये क्या है हमारा मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन, ओके। चलिए नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं, अब हम बात कर रहे हैं कि अभी हमने पढ़ा था कि जो हमारा MBO का कॉन्सेप्ट है वो हमें पीटर एफ डकर ने दिया था। अब वो पूछ रहा है कि इसके अलावा क्या है, किसने इम्पोर्टेंट रोल निभाया था MBO के अंदर, ठीक है। तो इसके हमारे पास ऑप्शंस हैं JL Laundry, GS Odeon या फिर JE मैकफॉर्लेड या फिर हेलॉर्ड कॉन्ट्स, ठीक है। सो इसको फटाफट से आंसर मुझे दे दीजिए। अगर आप यहाँ पे देख रहे होंगे तो यहाँ पे आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों के अंदर दिख रहा है, क्यों? ताकि मेरे जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो इंग्लिश बैकग्राउंड से हैं या फिर जो हिंदी बैकग्राउंड से हैं वो ईजिली क्या है इसको समझ सकें। फिर भी अगर आपको कहीं पे कोई भी प्रॉब्लम आती है फ्रेंड्स तो बेझिझक कमेंट सेक्शन में आप लोग लिख दिया कीजिए, मैं उसके लिए आपका सोल्यूशन जल्द से जल्द लेकर आऊंगी, ठीक है। चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। आंसर है हमारा जॉर्ज एस ओडियन, ठीक है। तो ये जो हमारे जॉर्ज एस ओडियन है, इनके अकॉर्डिंग क्या है, the system of management by objective can be described as a process whereby the superior and subordinate jointly identify common goals, identify each individual's major area of responsibility in terms of the results expected of him or her, and use these measures as guide for operating the units and assessing the contribution of each of its member. वो क्या कह रहा है यहाँ पे, वो कह रहा है कि यहाँ पे क्या होता है, जो हमारे सुपीरियर हैं और जो सबॉर्डिनेट होते हैं वो साथ में क्या करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं कॉमन गोल्स को, यानी कि जो हमारे कॉमन गोल्स होते हैं, जैसे आपका और मेरा एक कॉमन गोल है कि आपका जो है JRF crack हो जाए, ठीक है। तो हम वो मेजर करते हैं कि क्या होता है हमारा कॉमन गोल और आइडेंटिफाई करते हैं कि हर एक पर्सन की मेजर एरियाज क्या है, जैसे कि हर कोई हर सब्जेक्ट में जीनियस नहीं हो सकता है, ठीक है। तो कौन सा सब्जेक्ट आपका अच्छा है, कौन सा सब्जेक्ट आपका वीक है, ठीक है। और एक रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं कि हाँ हमारे कम से कम इतना जो है रिजल्ट आना चाहिए इस पर्सन से, और उसी के अकॉर्डिंग क्या है हम लोग वर्क करते हैं। और जब हम उस पर्टिकुलर यूनिट को, यानी कि उस पर्टिकुलर जो हमने सोचा है हमारा गोल क्या है, अगर उससे डेविएशन होता है तो उसके ऊपर भी हम वर्कआउट करते हैं कि किस तरीके से हम उसको अचीव कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या है, हर एक पर्सन की कंट्रीब्यूशन को देखा जाता है कि हर एक पर्सन कितना कंट्रीब्यूट कर रहा है उस पर्टिकुलर गोल के लिए। तो ये सारा क्या है आपका MBO का पार्ट है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, जो हमारी पॉपुलर बुक है the practice of management, ये किसने लिखी थी? ठीक है, हमारे ऑप्शंस हैं Henri Fayol, GS Audion, GR Terry, PF Drucker. ठीक है, तो इसका फटाफट से मुझे आंसर जो है कमेंट सेक्शन में बता दीजिए ताकि फिर मैं आपको आंसर बता सकूं। चलिए, मुझे लगता है कि आपने आंसर कर दिया होगा, तो हम आंसर देख लेते हैं। Answer is Peter F Drucker. ठीक है, जो पीटर एफ डकर हैं वो काफी क्या नाम प्रोनाउंड है, मतलब बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हैं अपने management थिंकिंग के लिए, और वो बहुत अच्छे ऑथर हैं। उन्होंने अराउंड 25 बुक्स लिखी हुई हैं, जिससे क्या हुआ है कि जो हमारा कम्युनिकेशन का वर्ल्ड था, जो मॉडर्न कॉरपोरेशन है, उसका सोचने का नज़रिया बदल गया है इस बुक के थ्रू। ठीक है, ये क्या है, ये जो हमारी प्रैक्टिस ऑफ management बुक है ये करीबन 1954 में लिखी गई थी। तो ये जितनी भी इंफॉर्मेशन मैं आपको प्रोवाइड कर रही हूँ, प्लीज़ इसको कहीं पे नोट डाउन कर लीजिएगा, लिख लीजिएगा, क्योंकि ये सारी इंपॉर्टेंट थिंग्स हैं। इनसे रिलेटेड क्या है आपका एक ना एक क्वेश्चन ज़रूर आएगा आपकी नेट एग्जाम में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि MBO की फुल फॉर्म क्या होती है। I hope ये तो आप सभी को पता होगा, तो इसका आंसर तो आप सभी फटाफट से कमेंट सेक्शन में लिख ही देंगे। ठीक है, ऑप्शंस क्या है हमारे, ऑप्शंस हैं management by organisation, management by opportunities, management by objectives, management by operations. तो चलिए फटाफट से आंसर कर दीजिए, फिर हम आंसर्स को चेक कर लेते हैं। चलिए, मुझे लगता है कि आपने इसका आंसर कर दिया होगा, तो हम आंसर चेक कर लेते हैं। Answer is management by objective. इसे मोस्टली क्या है MBO के नाम से ही जाना जाता है। ये एक तरीके का management कॉन्सेप्ट है जो कि बहुत पॉपुलर किया गया है और मेनली क्या है management कंसल्टेंट्स के ऊपर ये बेस्ड है, जिसके अंदर जो बिजनेस होता है, ठीक है, बिजनेस की जो नीड्स होती हैं, जो गोल्स होती हैं, उनको यहाँ पे देखा जाता है। मतलब एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव के लिए यहाँ पे काम किया जाता है और उसको मैनेज करने के लिए सब लोग उसी के इर्द गिर्द काम करते हैं। मतलब जो भी हमारी नीड्स है, हमारे जो भी हमारे गोल्स हैं, उसको फुलफिल करने के लिए यहाँ पे काम किया जाता है, उसको ऑर्गेनाइज किया जाता है। ठीक है, इसलिए इसका नाम है management by objective. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the famous book the practice of management written by PF Drucker was published in. अब मैंने अभी अभी आपको जस्ट बताया था कि जो हमारी the practice of management book है वो कौन से ईयर में लिखी गई थी। यहाँ पे हमारे ऑप्शंस हैं 1950, 1952, 1954 एंड 1959। तो आप फटाफट से मुझे बता दीजिए <clears throat> कि कौन से ईयर में हमारी ये बुक लिखी गई थी। चलिए, मुझे लगता है कि आपने आंसर कर दिया होगा, तो हम आंसर देख लेते हैं। आंसर is 1954। तो ये क्या है, ये पब्लिश हुई थी 1954 के अंदर। बुक का नाम है the practice of management और ये फर्स्ट बुक थी जिसने क्या है एक management को पूरा एक होल कॉन्सेप्ट प्रोवाइड किया था। उसमें बताया गया था कि जो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, जो मैनेजर्स हैं, वो सब क्या हैं, एक तरीके से सेपरेट हैं, ठीक है। जो management पार्ट होता है वो अलग होता है as compare to a manager part, okay. जैसे कि हमने अपने अकाउंट्स में भी पढ़ा था कि जो ओनर की आइडेंटिटी होती है वो डिफरेंट होती है हमारे बिजनेस से। इसी तरीके से जो management होता है वो मैनेजर नहीं होता है, मैनेजर और management में डिफरेंस होता है, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज अलग होती हैं, ठीक है। और ये एक तरीके से क्या है, एक डिसिप्लिन प्रोवाइड करता है एक मॉडर्न management प्रैक्टिसेस के थ्रू, यानी कि इससे जो हमारा अभ्यास करने का तरीका है management का वो चेंज होता है। ये इसने बेसिक हमें कॉन्सेप्ट बताया था कि किस तरीके से आप management को प्रैक्टिस कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, आज का लेसन इतना ही था। ये मेरा यूट्यूब चैनल है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल है, आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हो। फेसबुक चैनल है, व्हाट्सएप ग्रुप है, आप जहाँ पे भी एक्टिव रहते हो आप वहाँ से मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ शेयर कर लीजिएगा अपने सभी दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much friends.